Well Ormax media का लेटेस्ट रिपोर्ट हो चुका है आउट। आखिर कौन है ऐसे top five contestants Bigg Boss 16 के घर के अंदर के जो सबसे ज़्यादा कमाल मचा रहे हैं? फिलहाल अगर हम देखें तो सुजिता और मान्या का एलिमिनेशन हो चुका है। बचे हैं चौदह कंटेस्टेंट्स और चौदह कंटेस्टेंट्स में से ऐसे कौन से पांच लोग हैं जिन्होंने अपनी जगह बना दी है Ormax media के रिपोर्ट पर लेटेस्ट वीक में टॉप फाइव कंटेस्टेंट्स। क्या बदलाव आए हैं, टॉप फाइव में कौन आ रहा है कौन नहीं, बताती हूँ आपको इस वीडियो में। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूँ आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। वेल और मैक Ormax media में आ, जो 28 अक्टूबर तक का रिपोर्ट है, यानी 22 से 28 अक्टूबर तक का जो रिपोर्ट है, उसमें फिफ्थ पोजीशन पर अब एंट्री मार ली है अंकित गुप्ता ने। जी हाँ, अंकित गुप्ता को पांचवी पोजीशन मिल गई है टॉप फाइव कंटेस्टेंट्स में से। आउट ऑफ फोर्टीन घर के कंटेस्टेंट्स फोर्थ और फिफ्थ पोजीशन पर अंकित गुप्ता आ रहे हैं। तो चौथे पोजीशन पर आ रही है टीना दत्ता। टीना दत्ता ने अपनी इस जगह को बरकरार रखा है। टॉप फाइव में टीना दत्ता पहले से ही रही है और अभी भी इसी लिस्ट में बरकरार है। फोर्थ पोजीशन पर टीना दत्ता नजर आ रही है। तो थर्ड पोजीशन पे priyankachaharchaudhary नजर आ रही है। प्रियंका ने अगेन ये भी टॉप फाइव में रही है एंड यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे फिलहाल वो दिखाई दे रही है। तो अगर ये तीन है टॉप थ्री टॉप फाइव में फिफ्थ फोर्थ एंड थर्ड पर, तो सेकंड और फर्स्ट पे कौन है? सेकंड पे आ रहे हैं एमसी स्टैन। अगेन पहले भी इस लिस्ट में रह चुके हैं, अभी भी इस लिस्ट में है। सेकंड पोजीशन पर एमसी स्टैन आ रहे हैं। तो फर्स्ट पोजीशन पर फिर एक बार बाजी मार ली है abdurozik ने। abdurozik नंबर वन पोजीशन पे दिखाई दे रहे हैं। तो यस, फिफ्थ पे अंकित, फोर्थ पे टीना, थर्ड पे प्रियंका, सेकंड पे स्टैन एंड फर्स्ट पोजीशन पर दिखाई दे रहे हैं abdurozik। सो बाईस अक्टूबर से लेके 28 अक्टूबर तक ये है आ, लिस्ट जिसमें आ चुके हैं ये टॉप फाइव कंटेस्टेंट्स। और आपको बता दें कि फैंस, इनके जो फैंस हैं, इनके कमेंट्स नीचे क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं। तो कोई कह रहा है challenger for Stan, challenger for Stan army, यहाँ पे आर्मी, स्टैन की आर्मी उन्हें सपोर्ट कर रही है। तो uh, कोई कह रहा है एमसी बॉय और एमसी स्टैन बॉय और क्राउन दिया है और कह रहे हैं but Shiv Thakare deserves better. Ankit कैसे आया भाई टॉप फाइव में, इस तरीके से कोई कह रहा है कि शिव आना चाहिए इसमें, अंकित कैसे आया। यहाँ पे वो खुश है स्टैन के लिए। तो यहाँ पे नीचे अंकित के फ़ैन कह रहे हैं जैसे एमसी स्टैन आया है वैसे ही अंकित आया है, एक फ़ैन कह रहे हैं। तो कोई कह रहा है abdurozik ruling Bigg Boss and Ormax media also यही, but sad for shivthakare ऐसा कह रहे हैं। तो कोई कह रहा है कि M C Stan on second position यही तो किसी का कहना है I am so happy for Abdu and Stan दोनों कमाल कर रहे हैं। होप Shiv Thakare भी चार्ट में आए क्योंकि फ़िलहाल करंटली उसका गेम बेस्ट है। बिग बॉस के घर में इस तरीके से फैंस कमेंट कर रहे हैं। uh, तो कोई कह रहा है Priyanka so happy for you तो किसी का कहना है uh, जो स्टैन के हेटर्स है वो हंस रहे हैं बर्नॉल चाहिए क्या? तो कोई कह रहा है व्यूअर्स चॉइस प्रियांकित तो कोई कह रहा है Abdu I am always happy for him लेकिन Shiv ठाकरे इस लिस्ट में क्यों नहीं है? He deserves your anyway still Shibdu will be most loved इस तरीके से फैंस का कहना है। इस पर आपका रिएक्शन क्या है? क्या कुछ कहना चाहोगे? Do let me know your thoughts in the comments and I see you.